जो लेटेस्ट ट्रेंड है ऑस्ट्रेलिया का वो थोड़ा टफ नज़र आ रहा है। अब टफ में क्या है कि जो स्टूडेंट्स की आइल्ट स्कोर बहुत अच्छा है, CBSE ICSE से पढ़े हुए हैं, नॉट स्टेट बोर्ड। हाँ, स्टेट बोर्ड जो पंजाब और हरियाणा के अलावा उनके एक्सेप्टेड हैं, लेकिन हमारी कोशिश है CBSE और ICSE वाले बच्चे मेडिकल, नॉन मेडिकल या जिनके सब्जेक्ट्स बहुत अच्छे हैं, आर्ट्स में जिनका पेंटिंग या लैंग्वेज कोर्स है वो मत अप्लाई करें बिल्कुल भी, आपका टाइम वेस्ट होगा। आपके अगर सब्जेक्ट्स बहुत अच्छे हैं, मेन फोर सब्जेक्ट्स जिसमें लैंग्वेज काउंट नहीं होती है या कोई भी ऐसा सब्जेक्ट है जो एक्स्ट्रा है वो काउंट नहीं होता है, मेन फोर सब्जेक्ट। मान लीजिए नॉन मेडिकल वाला है तो मैथ, इंग्लिश और फिजिक्स, केमिस्ट्री, जो ऐसे मतलब ऐसे मेन जो फोर सब्जेक्ट्स हैं उनमें मिनिमम जो परसेंटेज है वो सिक्सटी फाइव परसेंट होनी चाहिए या सिक्सटी परसेंट मिनिमम, ठीक है। और आइल्स सिक्स पॉइंट फाइव बैंड या सिक्स बैंड मिनिमम होना चाहिए, डिपेंड करता है यूनिवर्सिटी और कॉलेज पे किस में जा रहे हैं। ये एकेडमिक हो गया। अब अगर ग्रेजुएशन वाला स्टूडेंट है तो वो six point five not less than six की रिक्वायरमेंट है आइल्ट स्कोर या पीटी इक्विवेलेंट, टोफल भी उसी के इक्विवेलेंसी से चलेगा इनका। अगर आपका परसेंटेज की बात करें, सेक्शन वन टू थ्री तीन यूनिवर्सिटियों में डिवाइड किया गया है। किसी भी यूनिवर्सिटी की ये सिक्सटी परसेंट से कम लेते नहीं। अगर सेक्शन थ्री है तो सिक्सटी फाइव परसेंट, सेक्शन वन और टू है तो सिक्सटी परसेंट से कम नहीं ले रहे हैं। तो जो ग्रेजुएशन और अंडर ग्रेजुएशन, आप ये दोनों मान के चलिए कि इनको प्रोफाइल बहुत अच्छा चाहिए। अब अगर ग्रेजुएट बच्चा मास्टर्स में जा रहा है तो हम बात करेंगे अगर वो कहीं काम कर रहा है, उसका कोई गैप है, उसका जेन्यून एक्सपीरियंस होना चाहिए, उसका जेन्यून एक्सपीरियंस के साथ जो कंपनीज अकाउंट में उसको सैलरी आनी चाहिए। ये नहीं कि उन्होंने कोई एक्सपीरियंस बनवा लिया कहीं से और वो सब नहीं चलेगा, बिल्कुल नहीं चलेगा इस समय जो माहौल, और वैसे भी नहीं बनाना चाहिए गलत डॉक्यूमेंट्स, आप बिल्कुल बिल्कुल भी नहीं बनाने चाहिए। फाइनेंशियल्स अगर आपके पुराने हैं या वन ईयर फीस दे के पंद्रह लाख जितने आपको living expenses three months old show करने हैं आपके, वो होने चाहिए। अगर बहुत अच्छा एक्स्ट्राऑर्डिनरी केस है कि जिसमें यूनिवर्सिटी अगर स्पाउस को लेने को तैयार है तो स्पाउस के साथ अप्लाई करें। तो ये सारी चीज़ें जो हैं, जहां आपका गैप प्लस टू वाले स्टूडेंट का गैप बिल्कुल नहीं होना चाहिए।
सब्जेक्ट चारों में आपकी परसेंटेज अच्छी होनी चाहिए, आइल्ट्स आपका अच्छा होना चाहिए, पेरेंट्स की इनकम मोर देन ट्वेल्व लाख इस टाइम देख रहे हैं, ठीक है। इन अब आपका जो फाइनेंशियल्स तो मैंने कहा वन ईयर का आप दे के और लिविंग एक्सपेंसेस आप थ्री मंथ्स ओल्ड शो कर सकते हैं या बैंक लोन शो कर सकते हैं। कोर्सेज भी अगर आप अच्छे लोगे, बिजनेस के अलावा अगर आप लेते हो, कोई हेल्थ का कोर्स लेते हो, आईटी रिलेटेड अच्छे कोर्स लेते हो, साइबर सिक्योरिटी लो, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लो, बिजनेस एनालिटिक लो, क्लाउड कंप्यूटिंग, उसमें वीज़ा रिजेक्शन के चांसेस बहुत कम है। आपकी यूनिवर्सिटी अच्छी हो, आपका कोर्स अच्छा हो, फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट ठीक हो, आपका एकेडमिक रिकॉर्ड ठीक हो, तो आपका रिजेक्शन के चांसेस नहीं है।